R and S Unani pharmacy first floor opposite Canara bank Bahadurpura X road Hyderabad.
मैं हूं सज्जाद जैदी और मेरे साथ अब्दुल रशीद। देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है यूनिस्टोन। ये एक ऐसी दवा है, कितने ही सालों से अगर वो पत्थर आपके गुर्दों में हो या पित्ते में या ब्लैडर के भी जहाँ पत्थर होता है, ऑपरेशन से नहीं निकलता, लेकिन ये दवा खाने के बाद वो आपको जो यूरिन के जरिए जो है बुरा होकर निकल जाएगा। जहां।
विन सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से दो किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच वेंचर, छह हजार रुपए पर स्क्वायर यार्ड नकद या आसान अकसात पर।
इस खबरनामे को पेश करदा अलमन्नान ज्वेल्स, शालीबंडा, हैदराबाद।
Old_Cars के एक ShowRoom Mein AaG LaGnee का खौफनाक हादसा, एक डजन से ज़ायद कार्स को हुआ नुकसान। बाजू में मौजूदा एक फर्नीचर का ShowRoom भी हुआ मुतासिर। ShuKar Hai Allah Pak का कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, मगर इस हादसे की वजह से मुकामी लोगों में खौफ व दहशत का माहौल भी तारी हो गया था। जी हाँ, ये खबर है एलवी नगर में मौजूदा Old_Cars के एक ShowRoom में की, जहाँ 30 मई मंगल की रात को अचानक इस ShowRoom में आग लगने का हादसा पेश आया और फिर कुछ ही देर में ये आग फैलकर मुहिब शक्ल भी इख्तियार कर ली और साथ में इस ShowRoom को अपनी लपेट में भी ले लिया। और आग के निकलते हुए शोलों को देखकर फौरी तौर पर मुकामी लोगों ने इसकी इत्तला पुलिस और फायर टीम के अहदेदारों को दे दी, क्योंकि इस हादसे के वक्त Old_Cars का ये ShowRoom हस्ब रिवायत बंद हो चुका था और यहाँ का सभी स्टाफ अपने अपने घरों को भी रवाना हो चुका था। और आग लगने की इस इत्तला के साथ ही दिलसुख नगर, मलकपेट, हयात नगर और दूसरे मुकामात से फायर टीम्स ने यहाँ स्पॉट पहुंचकर आग पर काबू पाने का काम भी शुरू कर दिया, मगर तब तक यह आग मुहिब शक्ल इख्तियार कर ली थी और फिर फायर टीमों को इस पर काबू पाने में काफ़ी वक्त भी लगा और कई घंटों की जद्दोजहद के बाद ही आतिशज़दगी की इस मुहिब वारदात पर काबू पाने में फायर टीम के अहदेदारों ने कामयाबी भी हासिल कर ली। मगर आग लगने के इस वाक़े की वजह से इलाके में धुआं ही धुआं फैल गया था और इसकी वजह से मुकामी लोगों को दम घुटने और साथ में सांस लेने में भी तकालीफ की शिकायतें मौसूल हो रही थी, जिसके बाद एहतियाती तौर पर स्पॉट पर से कुछ दूर पर मौजूदा अपार्टमेंट्स में रहने वाले लोगों को प्रिकॉशनरी मेजर्स के तौर पर यहाँ से दूसरे मुकामात को मुंतकिल कर दिया गया, जिसकी वजह से मुकामी लोगों में हल्की सी सनसनी भी फैल गई थी और फिर इनमें खौफ व दहशत का माहौल भी तारी हो गया था। और इस हादसे की वजह से कुछ देर के लिए यहाँ पर भगदड़ का भी माहौल देखा गया। इसके अलावा इस Old_Cars के ShowRoom के करीब में मौजूदा एक फर्नीचर का ShowRoom भी आग लगने के इस हादसे में मुतासिर हो गया और फिर यहाँ पर भी आतिशज़दगी की वारदात पेश आई। सबसे ख़ास और अहम बात तो ये है कि इतना बड़ा हादसा पेश आने के बावजूद अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, जिसकी वजह से सभी लोगों ने सुकून की सांस भी ली। और फिर यहाँ के मंज़र को देखने के बाद तो ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो ज़रूर बड़ा नुकसान हुआ होगा, मगर अल्लाह पाक ने सभी लोगों पर अपना रहम व करम नाजिल फरमा कर बहुत बड़ा एहसान कर दिया और इसी वजह से यहाँ के सभी लोग इस हादसे में महफूज भी रह गए। हालांकि इसमें माली नुकसान तो बहुत ही ज़्यादा होने का शुबा किया जा रहा है, क्योंकि आग लगने की इस वारदात में तकरीबन सोलह कारों को नुकसान पहुँचा है, जिसका मुकम्मल खुलासा तो सुबह को ही होगा, क्योंकि आग लगने की इस मुहिब वारदात के फौरी बाद यहाँ पर और फिर आसपास के एरियाज़ में करंट बंद कर दिया गया था, जहाँ एलबी नगर जोन से वाबस्ता खातून deputy commissioner of police B Saisri I P S के अलावा दूसरे पुलिस अहदेदार और फिर फायर टीम के ऑफिसर्स ने स्पॉट पहुँच कर यहाँ किया तफसीली मुआयना किया। इलेक्ट्रिक शॉक सर्किट आग लगने की वजह समझी जा रही है। फिर भी एलबी नगर पुलिस ने इस सिलसिले में एक केस बुक करके तहकीकात का आगाज़ कर दिया है।